स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। सबसे पहले देखते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न को। कूनो राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है। दूसरा कथन है, इसका नाम कूनो नदी के नाम पर रखा गया है, जो गंगा नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है। तीसरा कथन है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान को भारत में चीता के आगमन हेतु कार्य योजना के अंतर्गत चुना गया। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी, यह मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है, अतः कथन एक सही है। इसका नाम चंबल नदी की प्रमुख सहायक नदियों में से एक कूनो नदी के नाम पर रखा गया है, अतः कथन दो सही नहीं है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान को भारत में चीता के परिचय के लिए कार्य योजना के अंतर्गत चुना गया था, अतः कथन तीन सही है। यह उद्यान विंध्याचल पर्वतमाला में स्थित है और इसमें विभिन्न वन्य जीव जैसे तेंदुआ, नीलगाय, सांभर, चिंकारा, जंगली सुअर और पक्षियों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, वर्ष उन्नीस सौ बावन के प्रथम आम चुनाव से लेकर वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हुए। दूसरा कथन है, संविधान समीक्षा आयोग की रिपोर्ट 2002 में एक साथ चुनाव कराने की आवश्यकता पर बल दिया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी। वर्ष उन्नीस सौ बावन में पहले आम चुनाव से लेकर वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हुए, अतः कथन एक सही है। संविधान समीक्षा आयोग की रिपोर्ट 2002 में एक साथ चुनाव कराने की आवश्यकता पर बल दिया गया था, अतः कथन दो सही है। बता दें कि एक साथ चुनाव कराने की धारणा कभी भी उस मूल संवैधानिक योजना का हिस्सा नहीं थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में पुणे हवाई अड्डे का नाम क्या रखा गया है? विकल्प ए छत्रपति शिवाजी महाराज हवाई अड्डा, विकल्प बी जगतगुरु संत तुकाराम महाराज हवाई अड्डा, विकल्प सी बाबा साहेब आम्बेडकर हवाई अड्डा या विकल्प डी स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने पुणे के लोहगांव हवाई अड्डे का नाम बदलकर जगतगुरु संत तुकाराम महाराज हवाई अड्डा रखने को मंजूरी दी है, अतः विकल्प बी सही है। यह कदम संत तुकाराम महाराज की आध्यात्मिक और सामाजिक धरोहर को सम्मान देने के लिए उठाया गया है। संत तुकाराम सत्रहवीं शताब्दी के महान संत, कवि और भक्ति आंदोलन के प्रमुख प्रचारक थे। उनकी भक्ति कविताओं को अभंग कहा जाता है, जो भगवान विठोबा को समर्पित थीं। उन्होंने समाज में समता, भक्ति और सामाजिक सुधार का संदेश दिया। उनका उद्देश्य जातिगत भेदभाव को समाप्त कर समाज में समानता और सद्भाव को बढ़ावा देना था। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसका उद्देश्य भारत सरकार की विभिन्न योजनाओं के माध्यम से इनके बीच स्वास्थ्य, शिक्षा, आजीविका जैसे सामाजिक बुनियादी ढांचे के संदर्भ में अंतराल को कम करना है।
दूसरा कथन है, इसका कार्यान्वयन अनुसूचित जनजातियों के लिए विकास कार्य योजना के अंतर्गत उन्हें आवंटित धनराशि के माध्यम से सत्रह मंत्रालयों द्वारा किया जाएगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? विकल्प ए, केवल एक, विकल्प बी, केवल दो, विकल्प सी, एक और दो दोनों, विकल्प डी, ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी, प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान योजना के बारे में जान लेते हैं। यह जनजातीय बहुल गांवों और आकांक्षी जिलों में जनजातीय परिवारों के कल्याण के लिए केंद्र प्रायोजित योजना है। इसका उद्देश्य भारत सरकार की विभिन्न योजनाओं के माध्यम से इनके बीच स्वास्थ्य, शिक्षा, आजीविका जैसे सामाजिक बुनियादी ढांचे के संदर्भ में अंतराल को कम करना है। अतः कथन एक सही है। इस मिशन के अंतर्गत शामिल जनजातियाँ गाँवों को पीएम गति शक्ति पोर्टल पर अंकित किया जाएगा, जिसमें संबंधित मंत्रालय द्वारा योजना विशिष्ट आवश्यकताओं के लिए पहचाने गए अंतरालों को शामिल करने के साथ सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले जिलों को पुरस्कृत किया जाएगा। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह मिस्र, मेसोपोटामिया और चीन के साथ चार प्राचीन शहरी सभ्यताओं में सबसे बड़ी थी। दूसरा कथन है, तांबा आधारित मिश्र धातुओं से बनी अनेक कलाकृतियों की खोज के कारण सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तीसरा कथन है, एएसआई के महानिदेशक सर जॉन मार्शल ने सिंधु घाटी सभ्यता के हड़प्पा और मोहनजोदड़ो स्थलों की खोज के उत्खनन के लिए जिम्मेदार थे। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन या विकल्प डी एक, दो और तीन। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी, हड़प्पा सभ्यता, जिसे सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में भी जाना जाता है, सिंधु नदी के किनारे लगभग 2500 ईसा पूर्व में विकसित हुई थी। यह मिस्र, मेसोपोटामिया और चीन के साथ चार प्राचीन शहरी सभ्यताओं में सबसे बड़ी थी। अतः कथन एक सही है। तांबा आधारित मिश्र धातुओं से बनी अनेक कलाकृतियों की खोज के कारण सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में वर्गीकृत किया गया है। अतः कथन दो सही है। एएसआई के महानिदेशक सर जॉन मार्शल सिंधु सभ्यता के हड़प्पा और मोहनजोदड़ो स्थलों की खोज के उत्खनन के लिए जिम्मेदार थे। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। पहला कथन है, Manipur में इन्हें काहू आई पुइना के नाम से जाना जाता है। दूसरा कथन है, वे उत्तरी चीन, पूर्वी मंगोलिया और सुदूर पूर्वी रूस से दक्षिण अफ्रीका की ओर प्रवास करते हैं। तीसरा कथन है, वे मुख्यतः कीट भक्षी होते हैं। उपर्युक्त कथनों में निम्नलिखित में से किस प्रजाति का वर्णन किया गया है? विकल्प ए, साइबेरियन क्रेन, विकल्प बी, Amur Falcon, विकल्प सी, काली पतंग या विकल्प डी, एशियाई पैराडाइज फ्लाई कैचर। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी। आइए जानते हैं Amur Falcon के बारे में। ये छोटे और फुर्तीले पक्षी शिकारी पक्षी हैं जिन्हें स्थानीय रूप से Manipur में काहू आई पुइना और नागालैंड, मेमोलुलेम के नाम से जाना जाता है। इनकी विशिष्ट विशेषताओं में गहरे रंग के पंख, पंख में सफ़ेद रंग की धारियाँ तथा लाल नारंगी और आँखें और पैर शामिल हैं। ये उत्तरी चीन, पूर्वी मंगोलिया और सुदूर पूर्व रूस से दक्षिण अफ्रीका तक प्रवास करते हैं तथा भारत से गुजरते हुए 22,000 किलोमीटर से अधिक की यात्रा करते हैं। ये कीट भक्षी होते हैं, लेकिन छोटे कशेरुकियों को भी खा सकते हैं, अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, भारत के हीरा उद्योग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भारत विश्व में मात्रा की दृष्टि से अपरिष्कृत हीरों का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है। दूसरा कथन है, रत्न एवं आभूषण उद्योग भारत के सकल घरेलू उत्पाद में लगभग सात प्रतिशत का योगदान देता है। तीसरा कथन है, सूरत भारत में हीरे की कटाई और पॉलिशिंग का प्राथमिक केंद्र है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन या विकल्प डी एक, दो और तीन। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी, रूस विश्व में अपरिष्कृत हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है, अतः कथन एक सही नहीं है। जनवरी 2022 तक रत्न और आभूषण उद्योग का भारत के सकल घरेलू उत्पाद में लगभग सात फीसदी हिस्सा था, अतः कथन दो सही है। सूरत, मुंबई, जयपुर, त्रिचूर, नेल्लोर, दिल्ली, हैदराबाद और कोलकाता भारत में रत्न और आभूषणों के प्रमुख केंद्र हैं। अकेले सूरत में हीरों की कटाई और पॉलिशिंग में लगभग आठ लाख कर्मचारी कार्यरत हैं, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, शतरंज ओलंपियाड के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, शतरंज ओलंपियाड विश्व शतरंज महासंघ द्वारा आयोजित एक द्विवार्षिक आयोजन है जिसमें विभिन्न देशों का प्रतिनिधित्व करने वाली टीमें प्रतिस्पर्धा करती हैं। दूसरा कथन है, पहला आधिकारिक शतरंज ओलंपियाड वर्ष 1924 में आयोजित किया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए, शतरंज ओलंपियाड विश्व शतरंज महासंघ द्वारा आयोजित एक द्विवार्षिक आयोजन है जहाँ विभिन्न देशों का प्रतिनिधित्व करने वाली टीमें प्रतिस्पर्धा करती हैं, अतः कथन एक सही है। पहला शतरंज ओलंपियाड अनौपचारिक रूप से वर्ष 1924 में आयोजित किया गया था और पहला आधिकारिक शतरंज ओलंपियाड वर्ष 1927 में लंदन में आयोजित किया गया था, अतः कथन दो सही नहीं है। FIDE का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है और यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शतरंज के नियमों को बनाए रखने, खिलाड़ियों की रैंकिंग जारी करने और खेल को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, अमेरिकी केंद्रीय बैंक द्वारा निरंतर ब्याज दरों में वृद्धि वैश्विक अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ा है, जिसके कारण अधिकांश उभरते बाजारों की मुद्राओं के मुकाबले डॉलर अधिक मजबूत हुआ है। दूसरा कथन है, मजबूत अमेरिकी डॉलर उभरती बाजार अर्थव्यवस्थाओं के लिए ऋण सेवा भार और मुद्रास्फीति संबंधी दबाव को कम करता है।
उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए। अमेरिकी केंद्रीय बैंक द्वारा निरंतर ब्याज दरों में बढ़ोतरी और ब्याज दरों को उच्च रखने के फैसले ने वैश्विक अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया है, जिससे अधिकांश उभरते बाजार मुद्राओं के मुकाबले डॉलर अधिक मजबूत हुआ है। अतः कथन एक सही है। मजबूत अमेरिकी डॉलर उभरती बाजार अर्थव्यवस्था के लिए ऋण सेवा भार और मुद्रास्फीति के दबाव को बढ़ाता है। अतः कथन दो सही नहीं है। बता दें कि उच्च ब्याज दरें निवेशकों को अमेरिकी संपत्तियों में निवेश करने के लिए आकर्षित करती हैं, जिससे डॉलर की मांग बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, आर्कटिक की बर्फ एक विशाल carbon sink के रूप में कार्य करती है तथा इसमें अनुमानतः एक दशमलव पाँच ट्रिलियन मीट्रिक टन का कार्बनिक कार्बन मौजूद है, जो जलवायु स्थिरीकरण के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दूसरा कथन है, भारतीय मानसून एक वायुमंडलीय नदी के माध्यम से आर्कटिक से जुड़ा हुआ है। उपर्युक्त कथनों के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा सही है? विकल्प एक, कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या करता है। विकल्प बी, कथन एक कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या नहीं करता है। या विकल्प सी, कथन एक सत्य है लेकिन कथन दो असत्य है। या विकल्प डी, कथन एक असत्य है लेकिन कथन दो सत्य है। तो इसका सही जवाब है विकल्प बी। आर्कटिक की बर्फ एक विशाल carbon sink के रूप में कार्य करती है और इसमें अनुमानित एक दशमलव पाँच ट्रिलियन मीट्रिक टन कार्बनिक कार्बन है जो जलवायु स्थिरीकरण के लिए महत्वपूर्ण है। अतः कथन एक सही है। भारतीय मानसून एक वायुमंडलीय नदी के माध्यम से आर्कटिक से जुड़ा हुआ है, अतः कथन दो सही है। अतः विकल्प बी सही है क्योंकि कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की सही व्याख्या नहीं है। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। तीस्ता नदी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, तीस्ता नदी का उद्गम स्थल भारत में है, जो बांग्लादेश में प्रवेश करने से पहले सिक्किम तथा पश्चिम बंगाल से होकर प्रवाहित होती है। दूसरा कथन है, यह बांग्लादेश के लगभग चौदह फीसदी फसल उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है तथा पश्चिम बंगाल के लगभग आधा दर्जन जिले इसके जल पर निर्भर हैं। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।